नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 RTI Act के तहत हम लोग कैसे और किस किस स्थिति या किस किस कारण से धारा 18 के तहत शिकायतवाद दायर कर सकते हैं। मुख्य सूचना आयुक्त, चाहे वह राज्य का हो या केंद्र का। जो भी इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे हर तरह के इस वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा इसे एक लाइक करेंगे तथा अपने व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम जो भी सुविधा हो उस पर अधिक से अधिक शेयर करेंगे, जिससे हर भारतीय को इसकी जानकारी आसानी से हो सके तथा उनका लाभ वो ठीक ठीक उठा सके। तो चलिए आज हम लोग जानेंगे किस प्रकार हम लोग RTI Act का प्रयोग धारा 18 के तहत करेंगे और किस किस स्थिति में कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं। इसके मैंने कुल सात पॉइंट्स बताए हैं, इसलिए आप लोग बिना स्किप किए हुए इसे पूरा देखेंगे अवश्य, जिससे आपको ठीक ठीक से इसकी पूरी जानकारी हो सके। तो सत्यमेव जयते। सूचना का अधिकार अधिनियम 2005, right to information RTI act 2005। RTI act 2005 की धारा 18 के तहत किस स्थिति में कैसे या किस किस कारण से शिकायतवाद दायर कर सकते हैं, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। आप लोग लगातार इसे देखते रहें। सेवा में केंद्र Suchna Aayog से यदि मामला हो तो केंद्र Suchna Aayog के बारे में लिखेंगे। यहाँ केंद्र मुख्य सूचना आयुक्त या राज्य से संबंधित हो, किसी भी राज्य से, तो राज्य मुख्य सूचना आयुक्त, Suchna Aayog, अपने अपने Suchna Aayog का यहाँ पता लिखेंगे। उसके बाद विषय दे देंगे, RTI Act 2005 का अनुपालन न होने से धारा 18 के तहत शिकायतवाद दायर करने के संबंध में। जो भी आप शिकायतवाद दायर करेंगे जिस भी लोक सूचना पदाधिकारी का, उसके नाम और उसके कार्यालय विभाग का पूरा पता अवश्य रखेंगे। तो आगे लिखेंगे लोक सूचना पदाधिकारी या विभाग जिसके खिलाफ हम शिकायत करने जा रहे हैं। जिस भी लोक सूचना पदाधिकारी, कार्यालय या विभाग का शिकायत हम लोग करेंगे उसका नाम यहाँ लिखेंगे। लोक सूचना पदाधिकारी नाम जानते होंगे तो उसका नाम भी लिख सकते हैं, उनका पदनाम लिखना जरूरी है। विभाग या कार्यालय के पता, जैसे अंचल कार्यालय से आप शिकायत करना चाहते हैं अंचल कार्यालय के पीआईओ से, प्रखंड का, जिला का, जो भी जिस भी कार्यालय का आप लोक सूचना पदाधिकारी का शिकायत करना चाहते हैं, उनका पूरा पता पिन कोड सहित अवश्य लिखेंगे। अब आगे लिखेंगे, महाशय मैंने उपरोक्त कार्यालय विभाग में RTI के तहत आवेदन जमा करने का प्रयास किया, लेकिन RTI Act 2005 का अनुपालन नहीं हो पाया। इसके निम्नलिखित कारण हैं। अब किन किन कारणों से आप शिकायत बात करेंगे, इन कारणों में से आपका कुछ कारण हो सकता है जिसके आधार पे आप शिकायत कर सकते हैं। तो मैंने आप लोगों को कुछ कारण यहाँ बताने का प्रयास किया है। कुल सात कारण मैंने यहाँ बताया है। इनमें से एक, दो, तीन, चार जो भी कारण हो आप लोगों का, उसके बारे में आप लोग अवश्य लिखेंगे। पहला है, विभाग या कार्यालय में अभी तक लोक सूचना पदाधिकारी नहीं है। कुछ ऐसे कार्यालय हैं या कुछ ऐसे पीआईओ हैं, उन्हें मालूम भी नहीं है कि कार्यालय में लोक सूचना पदाधिकारी का भी कोई पद होता है। लेकिन मैं आप लोगों को जानकारी देना चाहता हूँ, जो कार्यालय के प्रमुख होते हैं, प्रधान होते हैं, वो लोक सूचना पदाधिकारी भी हुआ करते हैं। इसलिए आप लोग उनका नाम अवश्य लिख दिया करें। जैसे अगर अंचल कार्यालय से आपने सूचना की मांग की हो तो लिखेंगे टू लोक सूचना पदाधिकारी या सेवा में जन सूचना पदाधिकारी सह अंचलाधिकारी या प्रखंड विकास पदाधिकारी या थाना अध्यक्ष, जो भी हो, पुलिस अध्यक्ष, पुलिस निरीक्षक, पुलिस उप महानिरीक्षक, जो उससे लगा देने से स्पष्ट हो जाता है कि वो लोक सूचना पदाधिकारी भी हैं। तो किसी किसी कार्यालय में जानबूझकर भी लोक सूचना पदाधिकारी नहीं है कहकर लेटर को वापस कर दिया जाता है। इसलिए पहला मैंने बताया आप लोगों को कि विभाग या कार्यालय में अभी तक लोक सूचना पदाधिकारी नहीं है कि अगर कोई सूचना देता है या आवेदन लेने से मना करता है तो आप लोग धारा 18 के तहत शिकायत दायर डायरेक्ट Suchna Aayog में कर सकते हैं। दूसरा है, लोक सूचना पदाधिकारी ने मेरे आवेदन लेने से इनकार किया। कभी-कभी होता है कि जब हम लोग कार्यालय में डायरेक्ट जमा करने जाते हैं तो लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा, पीआईओ द्वारा आवेदन लेने से मना कर दिया जाता है। तो इस स्थिति में भी हम लोग 18 एक के तहत शिकायत बात दायर कर सकते हैं।
तीसरा है, रजिस्टर्ड डाक से आवेदन भेजा गया लेकिन वापस कर दिया। कभी-कभी होता है कि हम लोग आवेदन रजिस्टर्ड डाक से, स्पीड पोस्ट डाक से भेजते हैं, लेकिन कार्यालय लेने से मना कर देता है कि यहाँ लोक सूचना पदाधिकारी का कोई पद नहीं है, या किसी भी कारण से अगर आपका आवेदन डाक से वापस कर देता है तो आपके साथ गलत हुआ, इसकी शिकायत अवश्य होनी चाहिए। कभी-कभी यह जानबूझकर भी किया जाता है, इसलिए ऐसी स्थिति में भी शिकायतवाद अवश्य करें। चौथा है, लोक सूचना पदाधिकारी ने आवेदन शुल्क लेने से मना कर दिया। कभी-कभी होता है कि हम लोग RTI लगाते हैं और उसके लिए अतिरिक्त शुल्क की मांग की जाती है, अगर अधिक पेज हुआ करते हैं, और वह शुल्क जब हम लोग जमा करने जाते हैं तो उसे लेने से मना करता है, या कभी-कभी कहा जाता है कि मुझे इस फॉर्म में शुल्क दें, या कभी-कभी अधिक शुल्क भी मांगा जाता है। तो ऐसी स्थिति में भी हम लोग धारा 18 के तहत सीधा Suchna Aayog में शिकायतवाद दायर कर सकते हैं। पांचवा है, लोक सूचना पदाधिकारी या उसके स्टाफ ने मेरे साथ दुर्व्यवहार किया। कभी-कभी लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा आवेदक को बुला लिया जाता है और उसे डांट फटकार दिया जाता है या उसके साथ व्यवहार ठीक से नहीं किया जाता है। तो ऐसी स्थिति में भी हम लोग धारा 18 के तहत शिकायतवाद दायर कर सकते हैं और उस दुर्व्यवहार का यदि कोई ऑडियो या वीडियो बना लिया जाए उस स्थिति में, तो शिकायतवाद में आपको साक्ष्य रखने में आसानी होगी, तो इसका भी ख्याल आप लोग रखेंगे। छठा है, लोक सूचना पदाधिकारी ने शुल्क अधिक मांगने का प्रयास किया। कभी-कभी होता है कि शुल्क 10 पन्ने का 10 दूना बीस रुपया, मतलब 2 पन्ने प्रति पेज के हिसाब से अतिरिक्त शुल्क लिया जाता है। कभी-कभी वह शुल्क जानबूझकर पेज की गिनती भी अधिक बता दी जाती है और जानबूझकर अधिक शुल्क मांगने का भी प्रयास किया जाता है। तो ऐसी स्थिति में भी हम लोग धारा 18 के तहत शिकायतवाद दायर कर सकते हैं। कुछ हमारे दोस्तों ने कमेंट किया था, सर मुझे प्रथम अपील में 10 रुपये की जगह 50 रुपये का शुल्क मिला मांगा जा रहा है। इसलिए ऐसी स्थिति में भी आप लोक सूचना पदाधिकारी एवं प्रथम अपीलीय पदाधिकारी के विरुद्ध भी आप धारा 18 के तहत शिकायतवाद दायर कर सकते हैं। सातवां है, लोक सूचना पदाधिकारी ने वांछित सूचना ससमय नहीं न उपलब्ध कराकर झूठी, भ्रामक, बनावटी सूचनाएं उपलब्ध कराया है। कभी-कभी ऐसा होता है कि लोक सूचना पदाधिकारी से हम लोग जो सूचना मांगते हैं वो सूचना न देकर वह झूठी सूचना या भ्रामक सूचना या बनावटी सूचना उपलब्ध करा दिया जाता है। इस पर भी हम लोग धारा 18 के तहत सीधा Suchna Aayog में शिकायतवाद दायर कर सकते हैं। इसकी जानकारी आप लोग अवश्य रखें और अवश्य धारा 18 के तहत शिकायतवाद दायर करेंगे। शिकायतवाद दायर करने में कोई भी शुल्क देने की आवश्यकता नहीं होती है। शिकायतवाद धारा 18 के तहत निःशुल्क Suchna Aayog में किया जा सकता है। अतः निवेदन है कि दोषी पर RTI Act के तहत कार्रवाई करते हुए आर्थिक दंड लगाया जाए। जो भी दोषी लोक सूचना पदाधिकारी हो उससे आयोग से निवेदन करना है कि जो भी उसमें दोषी हों उस पर कार्रवाई करते हुए RTI Act के तहत आर्थिक दंड लगाया जाए। अपना हस्ताक्षर करेंगे, मोबाइल नंबर दे सकते हैं, ईमेल आईडी भी दे सकते हैं और अपना पूरा पता अवश्य लिखेंगे। ठीक है, अपना दिनांक ये तिथि दे देंगे, पिन कोड सहित अपना पता लिखेंगे और लोक सूचना पदाधिकारी का भी पता में पिन कोड अवश्य देंगे, जिससे Suchna Aayog को उन्हें नोटिस करने में आसानी हो और वे शीघ्र ही उस पर कार्रवाई कर आपको न्याय दिलाने का प्रयास करेंगे। आप लोग इसकी जानकारी अधिक से अधिक रखें और इसका उपयोग भी अधिक से अधिक अवश्य करें, जिससे भारत में हो रहे भ्रष्टाचार में कमी आए और हमारा भारत भ्रष्टाचार मुक्त हो सके। जय हिंद।